हेलो दोस्तों, this is Shahbaz from Tech Aariz channel से Samsung Galaxy Z fold 3 ultra को लेकर लेटेस्ट रिपोर्ट का दावा ये है कि इस फ़ोन में सेवन इंच की इंटरनल स्क्रीन और फोर इंच का एक्सटर्नल स्क्रीन दी जाएगी। अब इसके लिए मैं इंपॉर्टेंट बातें बता दूं कि सबसे पहले अगर मैं बात करूं Samsung Galaxy Z fold 3 ultra का कॉन्सेप्ट के बारे में, तो रेंडर तो लीक हो चुका है। जिस कंपनी के नेक्स्ट जनरेशन फोल्डेबल स्मार्टफोन की डिज़ाइन की झलक देखने को मिली है, इसी रेंडर के फ़ोन के फ्रंट और बैक मतलब पैक दोनों की तरफ डिज़ाइन आपको देखने को मिलेगा। आपको बता दूं कि इस स्मार्टफोन पिछले काफ़ी वक्त से ये सुर्खियों में बना हुआ है और लेटेस्ट रिपोर्ट का ये भी दावा है कि ये फ़ोन सेवेंथ इंच मतलब सात इंच का इंटरनल स्क्रीन और फोर इंच का एक्सटर्नल स्क्रीन दी जाएगी। रिपोर्ट में ये भी का दावा किया गया कि सैमसंग गैलेक्सी फोल्ड 3 की स्क्रीन की लो टेम्परेचर पॉलीक्रिस्टलाइन और oxide L T P O thin film transistor और अंडर डिस्प्ले कैमरे दिया जाएगा। कंसेप्ट डिजाइनर बेन गेसी ने Samsung Galaxy Z fold 3 ultra का रेंडर ने ट्वीट किया है कि इस फ़ोन के जो अनुसार हम अगर बात करेंगे तो Samsung Galaxy S twenty one ultra जैसा क्वाड रियर कैमरा का सेटअप दिया जा सकता है। हालांकि गैलेक्सी Z3 के सेंसर में ये भी बता दिया गया है कि इसमें गैलेक्सी S21 ultra में 108 मेगापिक्सल्स का प्राइमरी कैमरा दिया गया है। हाल ही में सामने आई एक रिपोर्ट में ये भी कहा है कि फोल्डेबल फ़ोन में इन डिस्प्ले कैमरा का लेस होगा और इसमें स्टाइलिश सपोर्ट भी मौजूद है। इस रेंडर में भी फ़ोन के साथ एस पेन का स्टाइलिश सपोर्ट भी देखा जाएगा और दिखा गया है। इसके अलावा इसके अंदर और बाहर दोनों जगह पे एज टू एज डिस्प्ले भी देखा जा सकता है। हाल ही में ये भी कहा गया है कि गैलेक्सी Z Fold 3 को साल 2021 में जून में लॉन्च किया जाएगा, जिसमें सेवन इंच इंटरनल स्क्रीन और four inch range external screen भी शामिल होंगे। Samsung Galaxy temperature polystyrene line व ऑक्साइड LTPO का थिन का ट्रांजेक्शन भी इस्तेमाल किया जा सकता है, जिसकी स्क्रीन आपको बेहतर पावर एफिशिएंसी के लिए अप्लाई किया जा सकता है। अब अगर बात करूं तो इसके गैलेक्सी Z Fold 3 को लेकर कहा गया भी गया है कि ये फोल्ड को 2 में इससे तुलना किया जाता है, ज़्यादा मोट पतला व मोटा होगा। फ़ोन को लेकर ये भी जानकारी है कि इस सैमसंग गैलेक्सी के जो Z Fold 2 के सामने हो सकती है लीक के स्पेसिफिकेशन के माने तो इसमें डिस्प्ले 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट आएगा। वहीं फ़ोन की जो बैटरी की लाइफ होगी थ्री थाउजेंड और नाइन हंड्रेड एम एच की। अगर मैं आपको इसकी थोड़ी सी जो कमियां और थोड़ी सी इसकी खूबियां बता दूं तो सबसे पहले इसमें क्या सबसे अच्छी चीज़ें वो बता दूं कि एक्सीलेंट टेलीफोटो कैमरे है, सुपर डिस्प्ले है, सॉलिड बैटरी लाइफ आपको मिलेगी, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस भी कर रहा है। अब इसमें कमियां थोड़ी सी बता दूं कि इसमें जो दे रखा है कि ads in some first party apps हैं और एक्सपेंसिव और है तो हीट्स अप अंडर स्ट्रेस भी है और हैवी एंड बल्कि भी है, ये चीज़ मानते हैं आप लोग। अब अगर मैं इसको जो फीचर्स एक झलक में आपको बता दूं कि डिस्प्ले में आपको 6.80 है जो था इसमें, और प्रोसेसर आपको 2100 मतलब 2100 दे रखा है। फ्रंट Camera 40 मेगापिक्सल्स मतलब 40 मेगापिक्सल्स, रियर Camera आपको 108 megapixel 108 megapixel plus 12 plus 10 plus 10 करके आया है। रैम होगी आपको ट्वेल्व जी बी की, स्टोरेज वन ट्वेंटी एट जी बी की, और बैटरी की जो था वो है फाइव थाउजेंड एम एच की। अब इस जैसे उम्मीद लगाया जा सकता है जो पहले थे, अब आप जानते होंगे कि जो एस ट्वेंटी अल्ट्रा में था ये सारी चीज़ें अब क्या इसमें होंगी, लेकिन नहीं, बैटरी की जो क्षमता थी वो three thousand nine hundred M H की तो होगी, और डिस्प्ले हार्ट रेस कहीं ना कहीं मैच कर रहा है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेस के आएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो भी लाइक करना, Share करना, और अगर पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज़ आप Subscribe करना और बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस करना ताकि ऐसे वीडियो आपको मिलता रहे। मिलता हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए जय हिंद।